Hello everyone, welcome to health secret Gyan. Pregnancy के दौरान हर महिला के मन में रहता है कि वो क्या खाए और क्या ना खाए। इस दौरान हर महिला को अपना ज़्यादा ख्याल रखने की ज़रूरत पड़ती है। प्रेगनेंसी में सब्जियां खाना बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है, क्योंकि सब्जियां कई सारे पोषक तत्वों से भरपूर होती हैं। इनमें वाटर होता है, फोलेट होता है, फाइबर होता है और बहुत सारे मिनरल्स होते हैं। तो इसलिए आपको अपनी प्रेगनेंसी के दौरान सब्जियों का भरपूर सेवन करना है। अब बात आती है कि आखिर कौन सी सब्जियां हमें प्रेगनेंसी के दौरान खानी चाहिए जिससे आपकी प्रेगनेंसी अच्छी रहे और आपके बेबी का डेवलपमेंट अच्छे से हो पाए और आप सभी कॉम्प्लिकेशंस से बची रहें, आपकी बॉडी में एनर्जी बनी रहे और आप स्वस्थ रहें। जब आप स्वस्थ रहेंगी तो आपके बेबी की ग्रोथ भी बहुत ही अच्छे से हो पाएगी। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी Summer vegetables के बारे में बताऊंगी जिन्हें प्रेगनेंसी के दौरान खाना आपके लिए काफी फायदेमंद होगा। तो आइए जानते हैं कि कौन सी Summer vegetables हैं जिन्हें आप अपनी प्रेगनेंसी के दौरान खा सकती हैं। आखिर क्या खास छिपा है इन सब्जियों में जिन्हें आपको जरूर खानी चाहिए। लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार वीडियो देख रही हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही पास की घंटी को भी दबा दें, जिससे कि हमारे आने वाले सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो Summer vegetables की बात करें तो सबसे पहले है लौकी और तोरई। लौकी और तरोई स्वादिष्ट लगने के साथ ही पोषक तत्वों से भरपूर होते हैं। गर्मियों के मौसम में ज्यादातर लोग लौकी की सब्जी बहुत ही शौक से खाते हैं। इन सब्जियों में प्रचुर मात्रा में आयरन की मात्रा पाई जाती है, तो इन्हें आपको जरूर खानी है। ये प्रेगनेंसी के दौरान होने वाले कब्ज की समस्या को भी दूर करेंगी, क्योंकि इनमें फाइबर की मात्रा बहुत ही अच्छी पाई जाती है। लौकी में कैल्शियम होता है जो हड्डियों के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है, तो इनका सेवन आप जरूर करें। नेक्स्ट है कद्दू। कद्दू में कई सारे पोषक तत्व मौजूद होते हैं। यह प्रो विटामिन ए और कैल्शियम का बहुत ही अच्छा सोर्स होता है। गर्भावस्था के दौरान फोलेट या फोलिक एसिड खाद्य पदार्थों का सेवन बहुत ही ज्यादा जरूरी होता है। गर्भावस्था में फोलेट का सेवन करने से शिशु में न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट यानी कि रीढ़ और दिमाग संबंधित समस्याएं दूर होती हैं, जो कि इसमें 16 माइक्रोग्राम फोलेट मौजूद होता है। साथ ही कद्दू में zinc, copper, niacin, thiamine, riboflavin, selenium और मैंगनीज जैसे पोषक तत्व भी मौजूद होते हैं। इसके अलावा कद्दू में पोटेशियम भी पाया जाता है, तो ऐसे में प्रेगनेंसी के दौरान कद्दू का सेवन आपके ब्लड प्रेशर को भी नियंत्रित करेगा। साथ ही कद्दू में फाइबर बहुत ही अच्छी मात्रा में पाया जाता है, तो इसलिए ये आपकी कब्ज की समस्या को भी दूर करेगा। इसके अलावा कद्दू में बीटा कैरोटीन और विटामिन सी जैसे पोषक तत्व भी मौजूद होते हैं, जो कि आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में बहुत ही मददगार होते हैं। तो कद्दू को भी आप अपनी डाइट में जरूर शामिल करें। नेक्स्ट है भिंडी। प्रेगनेंसी में भिंडी का सेवन बहुत ही लाभकारी होता है। कारण यह है कि प्रेगनेंसी में मुख्य रूप से महिला को ऐसे खाद्य पदार्थों का सेवन करने की सलाह दी जाती है जिनमें folic acid, iron, zinc, calcium, vitamin C और विटामिन डी के साथ ऊर्जा और प्रोटीन प्रचुर मात्रा में उपलब्ध हो। भिंडी एक ऐसी सब्जी है जिसमें ये सभी पोषक तत्व अच्छी मात्रा में पाए जाते हैं, तो इसलिए गर्भावस्था के दौरान भिंडी खाने की सलाह जरूर दी जाती है। भिंडी में फोलेट की बहुत ही अच्छी मात्रा पाई जाती है और फोलेट गर्भवती महिलाओं के लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी होता है। यह आपकी मेटाबॉलिज्म को सुधारता है, साथ ही आपके शिशु में जन्म दोष के जोखिमों को भी कम करता है। इसके अलावा भिंडी विटामिन सी से भरपूर होती है। विटामिन सी आयरन के अवशोषण में बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण होती है, जो कि भ्रूण के विकास के लिए बहुत ही ज्यादा आवश्यक है। साथ ही भिंडी भ्रूण में त्वचा, हड्डी और कोशिकाओं के विकास में भी बहुत ही ज्यादा मददगार साबित होती है। भिंडी की खास बात यह है कि इसमें डाइटरी फाइबर होने के कारण इसमें घुलनशील और अघुलनशील दोनों तरह के फाइबर उपलब्ध होते हैं, जिसके कारण ये प्रेगनेंसी के दौरान कब्ज की समस्या को भी दूर करती है। तो इसलिए भिंडी का भी सेवन आप जरूर करें। Summer vegetables की बात करें तो नेक्स्ट है बीन्स। बीन्स को भी आप जरूर खाएं। इसमें प्रोटीन बहुत ही अच्छी मात्रा में होता है। हरी बीन्स को आप सलाद या सब्जी की तरह खा सकती हैं। इसे आप दलिया, खिचड़ी या पुलाव में डालकर भी खा सकती हैं। बीन्स प्रेग्नेंट लेडी के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद होती हैं, तो बीन्स को भी आप अपनी डाइट में जरूर शामिल करें। नेक्स्ट है कैरीज यानी कि कच्चे आम। समर में कैरीज भी आने लगती हैं, तो इसलिए इसे भी आप जरूर खाएं, क्योंकि कैरीज में बहुत सारे न्यूट्रिएंट होते हैं। इनमें एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, विटामिन्स मौजूद होते हैं, जो आपको हीट स्ट्रोक से बचाने में मदद करती हैं। इसके अलावा समर की बात की जाए तो खीरा और ककड़ी, इनका भी सेवन आपको भरपूर मात्रा में करना है, क्योंकि खीरा और ककड़ी में बहुत सारे मिनरल्स होते हैं जो आपके लिए काफी फायदेमंद होते हैं। खीरे में 95% पानी मौजूद होता है, तो इसलिए यह शरीर को हाइड्रेट रखने में मदद करता है। खीरा में आयरन, कैल्शियम और फोलेट के साथ-साथ कई सारे पोषक तत्व जैसे कि पोटेशियम, फास्फोरस, जिंक और विटामिन ए भी मौजूद होते हैं। ऐसे में प्रेगनेंसी के हेल्दी डाइट के लिए खीरा और ककड़ी को आप जरूर शामिल करें। खीरे को आप काटकर सलाद के तौर पर खा सकती हैं। खीरे का रायता बनाकर भी इसे आप उपयोग कर सकती हैं। इससे आपकी बॉडी को अंदर से ठंडक मिलेगी। इसके अलावा हरी सब्जियों के साथ मिलाकर इसका जूस बनाकर भी आप पी सकती हैं। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि कुछ खीरे स्वाद में कड़वे होते हैं और उनका ये कड़वा स्वाद उसमें मौजूद कुकरबिटासिन्स के कारण होता है। तो ऐसे में आपको ऐसे खीरे बिल्कुल भी नहीं खाने चाहिए। तो इस तरह समर में आने वाली सब्जियों का इस्तेमाल आप जरूर करें, जिससे आपकी प्रेगनेंसी हेल्दी रहे, आप एनर्जेटिक रहें और स्वस्थ रहें और आपके बेबी की ग्रोथ भी बहुत ही अच्छे से हो पाए। आपको ध्यान इस बात का रखना है कि हर किसी की प्रेगनेंसी एक समान नहीं होती है, तो ऐसे में बेहतर है कि अगर आपको कोई समस्या हो तो एक बार डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करें। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी उसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, क्योंकि आपके कमेंट हमारे लिए बेहद खास हैं। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही पास की घंटी को भी दबा दें, जिससे कि हमारे आने वाले सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी। तो हेल्दी रहिए, फिट रहिए। Thanks for watching.